यार ग्लोबली ना स्टॉक मार्केट की लगी पड़ी है, लगभग हर एक देश में स्टॉक मार्केट की लगी पड़ी है, लेकिन भारत में नहीं। भारत में स्टॉक मार्केट लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और इसी की वजह से जो निवेशक है उनकी भी संख्या बढ़ती जा रही है स्टॉक मार्केट से जुड़ने की। अब स्टॉक मार्केट में घुसने से पहले निवेशकों के दिमाग में सिर्फ एक ही ख्याल आता है कि अच्छा डीमैट या फिर ट्रेडिंग अकाउंट कौन सा है। अब हमारे अनुभव में हमने ये देखा है कि ज़्यादातर निवेशक ज़ेरोधा या फिर अपस्टॉक्स में कंफ्यूज होते हैं। अब इसमें कोई शक नहीं है कि दोनों ही अच्छे प्लेटफॉर्म है और काफ़ी स्थिर प्लेटफॉर्म है, लेकिन इनमें जितनी समानता है डिफरेंस भी उतना ही ज़्यादा है। आपको सुन के हैरानी ज़रूर होगी, लेकिन हो सकता है कि आपके उद्देश्य के हिसाब से इन दोनों प्लेटफॉर्म में ज़्यादा डिफरेंस हो ही ना। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि इन दोनों प्लेटफॉर्म्स में समान क्या होता है। अब ज़ेरोधा और अपस्टॉक्स दोनों ही डिस्काउंट ब्रोकर है, पर ये डिस्काउंट ब्रोकर्स क्या होते हैं? देखो भारत में ना दो तरीके के ब्रोकर्स होते हैं, एक डिस्काउंट ब्रोकर और एक फुल सर्विस ब्रोकर। लेकिन इन दोनों में क्या फ़र्क है, चलिए देखते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये डिस्काउंट ब्रोकर्स आपको टूल्स दे देते हैं, पर मोटे तौर पर ये tools do it yourself platforms type होते हैं, यानी कि आपको खुद से ही सब कुछ करना पड़ता है। तो ये ज़्यादातर उन लोगों के लिए अच्छा है जिनको ज़्यादा चक्करों में नहीं पड़ना है और एक सिंपल इंटरफेस चाहिए और पूरा कंट्रोल चाहिए अपने निवेशों पे। और इसी के वजह से ये do it yourself platform जैसे कि ज़ेरोधा और अपस्टॉक्स काफ़ी अच्छा कर रहे हैं हाल ही में, क्योंकि लोगों को पूरा नियंत्रण चाहिए अपने पैसों के ऊपर और वो देखना चाहते हैं कि रियल टाइम में उनके पैसों के साथ क्या हो रहा है। तो अब देखते हैं दोनों प्लेटफॉर्म्स में क्या फर्क है और इन दोनों में कौन सा बेहतर है। तो सबसे पहले इन दोनों के अकाउंट ओपनिंग और मेंटेनेंस के बारे में देखते हैं और एक एक करके सब चार्जेस भी देखते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, अपस्टॉक्स में अकाउंट ओपनिंग चार्जेस जीरो है और 2020 से ही इन्होंने जीरो करके रखा है। और अगर बात करें ज़ेरोधा की, तो ज़ेरोधा इन चार्जेस को हटाता नहीं है, बल्कि आपको दो सौ रुपये प्लस जीएसटी देने पड़ते हैं अकाउंट ओपनिंग के लिए। अब इन दोनों के अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन एक छोटा सा फर्क ऐसा है कि आपको ये अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस अपस्टॉक्स में हर महीने देने पड़ेंगे और ज़ेरोधा में हर तीन महीनों में एक बार। अब इक्विटी डिलीवरी का मतलब होता है जब भी आप किसी शेयर को खरीदते हो तब वो आपके अकाउंट में डिलीवर हो जाता है। अब इंटरनेट ट्रेडिंग में आप उसी दिन शेयर को खरीदते हो लेकिन बेच नहीं पाते, तब वो ट्रेड आपके अकाउंट में डिलीवर हो जाता है और उसे ही हम कहते हैं इक्विटी डिलीवरी। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, अपस्टॉक्स में आपको बीस रुपए प्लस जीएसटी लगेगा इक्विटी डिलीवरी का, और ये पर स्टॉक होता है, यानी कि अगर आप तीन इक्विटी डिलीवरी करवाते हो तो आपको साठ रुपए प्लस जीएसटी लगेगा। जहां तक मुझे याद है अपस्टॉक्स ने इसको 2020 में जीरो रखा था, लेकिन 2022 से इन्होंने चार्ज करना शुरू कर दिया। अब ज़ेरोधा में आपको कोई भी डिलीवरी का चार्ज नहीं देना पड़ता, तो अगर आप इंटरनेट ट्रेडिंग भी करते हो तो वहां पर भी ज़ेरोधा आपको थोड़ा सा सस्ता पड़ता है। तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ कैसे। मान लो आपने ज़ेरोधा में इंटरनेट ट्रेड लिया पचास हजार रुपए का, तो ज़ेरोधा में आपको पंद्रह रुपए चार्ज लगेगा और वही अपस्टॉक्स में आपको बीस रुपए चार्ज लगेगा। अब डीपी चार्जेस समझने से पहले डिपॉजिटरी के बारे में समझते हैं। अब डिपॉजिटरी का मतलब होता है जहां पर आपके सारे शेयर्स जाके डिपॉजिट होते हैं और वो सारे डीमैट अकाउंट सेबी के दो डिपॉजिटरी यानी कि सीडीएसएल और एनडीएसएल में जाके डिपॉजिट हो जाते हैं। तो तकनीकी रूप से ये डिपॉजिटरीज बैंक के लॉकर जैसा काम करती है, तो ये डीपी चार्जेस इन डिपॉजिटरी यानी कि इन लॉकर की फीस होती है। अब इसमें दो हिस्से होते हैं, एक हिस्सा होता है ब्रोकिंग कंपनी का यानी कि ज़ेरोधा और अपस्टॉक्स का, और दूसरा होता है सेबी का। अब यहाँ पर साफ देख सकते हो कि जो अपस्टॉक्स के डीपी चार्जेस है वो पांच रुपए से ज्यादा है ज़ेरोधा से। इसका मतलब अपस्टॉक्स ने यहाँ पर पांच रुपए अपना चार्जेस लगाया है, क्योंकि जो सेबी के जो चार्जेस होते हैं वो सारे ब्रोकर्स के लिए फिक्स होते हैं। तो अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये चार्जेस हर कंपनी के हर दिन के होते हैं। मतलब कि अगर आपने किसी दिन दो अलग कंपनी के शेयर बेचे तो आपको दो बार डीपी चार्ज देने पड़ेंगे। तो अब बात करेंगे पेमेंट गेटवे के चार्जेस की। इसका मतलब जब भी आप अपने बैंक से अपने ट्रेडिंग अकाउंट में पैसे भरते हो उस दरमियान के चार्जेस। जैसे कि आप लोग देख सकते हो ज़ेरोधा में ये चार्जेस काफी ज्यादा है, लेकिन अगर आप यूपीआई की मदद से पैसे भरते हो तो आपको शून्य चार्जेस लगेंगे। तो जैसे कि आपने देखा अकाउंट ओपनिंग चार्जेस के मामले में अपस्टॉक्स थोड़ा महंगा है, लेकिन कहानी अभी बाकी है। अब देखते हैं इन दोनों प्लेटफॉर्म्स के ट्रेडिंग चार्जेस को। तो कुछ इस प्रकार के अलग-अलग चार्जेस आपको लगाए जाते हैं जब आप ट्रेड करते हो। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो इन दोनों के ट्रेडिंग चार्जेस में कोई फर्क नहीं है, लगभग दोनों के सेम ही है। तो अब बात करते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग की। तो इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए ऑटो स्क्वायर ऑफ टाइम सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है। आपको इस कट ऑफ टाइम से पहले अपनी सारी ट्रेड्स को स्क्वायर ऑफ करना पड़ता है, तो अंत के एक दो मिनट भी काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अब ज़ेरोधा में ये कट ऑफ टाइम तीन बीस का होता है और अपस्टॉक्स में ये होता है तीन बज के पंद्रह मिनट का। इसके अलावा भी इन दोनों प्लेटफॉर्म्स में कई छोटे-छोटे डिफरेंस है, उनको भी देखते हैं। तो अगर आप एक एनआरआई हो और अगर आप इंडिया से बाहर रहते हो और अगर आप एक ट्रेडिंग डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हो तो ज़ेरोधा आपको ये सुविधा देता है, लेकिन अपस्टॉक्स में आपको ये सुविधा नहीं देखने को मिलती। और अगर आप बॉन्ड में निवेश करना चाहते हो तो ज़ेरोधा में आप बॉन्ड में निवेश कर सकते हो, लेकिन अपस्टॉक्स में आपको ऐसी कोई सुविधा देखने को नहीं मिलती। लेकिन अगर आपको बॉन्ड्स के बारे में कुछ भी नहीं पता है तो ये मुद्दा आपके लिए मायने नहीं रखता। अब इसके अलावा ये हमारा व्यक्तिगत अनुभव है, अब आपके लिए ये अलग हो सकता है, लेकिन जो अपस्टॉक्स का कस्टमर एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा है ज़ेरोधा के कस्टमर एक्सपीरियंस से। अब जो लोग एक ही अकाउंट यूज़ करते हैं वो बोलेंगे हमारा एक्सपीरियंस तो इतना खराब था, पर आपको ये बात ध्यान में रखनी ज़रूरी है कि हम लोग इन दोनों के एक्सपीरियंस की तुलना कर रहे हैं। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस किसी का भी नहीं है, बस हमें अपस्टॉक्स का थोड़ा बेहतर लगा। बाकी आप लोग हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि इसके अलावा आपको क्या फ़र्क लगा इन दोनों प्लेटफॉर्म्स में।